कोरोना के चलते स्कूल, कालेज और कोचिंग बंद। बिहार में कोरोना के बढ़ते प्रभाव के मद्देनज़र स्कूलों, कॉलेजों और कोचिंग संस्थानों को 11 अप्रैल तक बंद रखने का आदेश बिहार सरकार ने जारी किया है। मुझे कुछ बातें कहनी है, कुछ पूछनी है, कुछ समझनी है और कुछ समझानी है। पहली बात ये कि क्या कोरोना केवल स्कूल, कालेज और कोचिंग संस्थाओं में ही फैल रहा है? क्या यह और कहीं पर भी नहीं फैल रहा है? क्या कोचिंग इंस्टीट्यूट, स्कूल और कॉलेज ही इसके ओरिजिन पॉइंट हैं? क्या यहीं से यह स्प्रेड हो रहा है चारों तरफ? आप बस स्टॉप पर चले जाइए, बस में देखिए भीड़, आप मार्केट में जाइए वहाँ भीड़ देखिए, फील्ड में जाइए देखिए भीड़, सब जगह कोई प्रॉब्लम नहीं है। बस कोरोना फैलता है तो बस कोचिंग, स्कूल और कॉलेज में ही, शैक्षणिक संस्थानों में ही कोरोना फैल रहा है। ठीक है, यदि सरकार को ऐसा लगता है कि केवल शैक्षणिक संस्थानों के चलते ही कोरोना फैल सकता है, यह महामारी बेकाबू हो सकता है, तो ठीक है, मान लेता हूँ कुछ समय के लिए कि शैक्षणिक संस्थानों से ही कोरोना बहुत ज़्यादा फैल जाएगा और किसी चीज़ से नहीं फैलेगा। तो क्या स्कूल, कॉलेज और कोचिंग संस्थानों को बंद कर देने से ये महामारी पर कंट्रोल कर पाना संभव हो जाएगा? मैं पिछले बारह वर्षों से शिक्षा के पेशे से जुड़ा हुआ हूँ। जब यह लॉकडाउन होता है, शैक्षणिक संस्थान बंद हो जाते हैं, तो बच्चे क्या घर पर रह के क्या होम आइसोलेशन में रहते हैं? क्या बच्चे घर पर सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हैं? क्या बच्चे घर पर हमेशा मास्क पहन के रहते हैं? ऐसा नहीं होता है सर, ऐसा नहीं होता है। जो नीति नियमों को बनाते हैं शायद उनके बच्चे I C S E, C B S E board के स्टूडेंट होंगे, उनके घर में सारी सुख सुविधाएँ होंगी, तो हो सकता है कि उनके बच्चे घर में रह लें। लेकिन सर मैं पूछना चाहता हूँ कि बिहार में ऐसे बच्चों का परसेंटेज कितना है? मैं तो समझता हूँ कि दस परसेंट भी ऐसे बच्चे नहीं हैं जो आपके लॉकडाउन कर देने के बाद, आपके शैक्षणिक संस्थानों के बंद करा देने के बाद पूर्ण रूप से गाइडलाइन का पालन करें। शैक्षणिक संस्थानों को बंद कर देने के बाद अब बच्चे क्या करेंगे? क्या आपको लगता है कि वो घर पर अकेले रहेंगे, सोशल डिस्टेंसिंग में रहेंगे?
चेहरे पे मास्क लगा के रहेंगे? ऐसा नहीं होगा, बिल्कुल नहीं होता है। वो बच्चे अब फ्री टाइम में अनेक नई गतिविधियों को करेंगे, जिनमें से बहुत सारी गतिविधियाँ ऐसी होगी जो उसके लिए और उसके भविष्य के लिए हानिकारक होगी। अब वह अपना समय स्पेंड करेगा, मित्रों के साथ घूमेगा, यहाँ वहाँ जाएगा, नई नई तरह की चीज़ें करेगा, जिसमें कई उसके लिए हानिकारक भी होगी। अगर वह स्कूल में वह बच्चा होता तो स्कूल में एक निश्चित गाइडलाइन के तहत व्यवस्था हो सकती थी, हो सकती है। लेकिन जब स्कूल जाना ही नहीं है उसे, कोचिंग जाना ही नहीं है, कॉलेज जाना ही नहीं है, तब तो वह स्वतंत्र है। और स्पेशली नाइन्थ, टेंथ और इंटरमीडिएट तक के बच्चे इतने मैच्योर नहीं हो पाते हैं जिससे कि वो अपना ज़्यादा सही और गलत अच्छी तरह से सोच सके। उतनी मैच्योरिटी उनमें नहीं होती है। शिक्षकों का गाइडलाइन कम से कम इंटरमीडिएट तक के बच्चों के लिए बहुत आवश्यक है। आगे भी ज़रूरी है, लेकिन इंटरमीडिएट तक तो कम से कम और ज़्यादा, इंटरमीडिएट तक तो और ज़्यादा आवश्यक है। तो इतना तो कन्फर्म है कि एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस को बंद करके कोई विशेष फ़ायदा होने वाला है नहीं। विशेष फ़ायदा तो कुछ होगा नहीं, लेकिन बहुत सारे लॉस ज़रूर होंगे और हुए हैं। कुछ लॉस पर मैं ध्यान आपका आकर्षित कराना चाहता हूँ। पहला लॉस ये होता है कि जो बच्चा पढ़ रहा है, अचानक यह संस्था बंद हो जाने से, कोचिंग बंद हो जाने से उसकी पढ़ाई की कंटिन्यूटी ख़त्म हो जाती है। और एक बार जब कंटिन्यूटी ख़त्म होती है तो पुनः उसकी कंटिन्यूटी को बनाने में बहुत प्रॉब्लम होती है, बच्चे को भी और टीचर को भी। यह बात मैं अपने अनुभव से कह रहा हूँ। बहुत से बच्चे खाली समय में गलत संगति में पड़ के गलत चीज़ करता है और जीवन भर के लिए वह अपने आप को बर्बाद कर लेता है। कहा भी गया है, खाली मन शैतान का घर। वह खाली होगा तो ज़्यादा चांस इसी का है कि शैतानी ही करेगा। अब तो पूरी दुनिया में यह सर्वेक्षण आया है कि लॉकडाउन में घरेलू हिंसा बहुत बढ़ गई। हाँ, होता है यह।
और यही होगा पुनः, बच्चे जितने अधिक घर पर रहेंगे, घरेलू हिंसा होने की संभावना उतनी अधिक होगी। बच्चों के स्वभाव में भी चिड़चिड़ापन आ जाता है। कई बच्चे अवसादग्रस्त हो, कई बच्चे अवसादग्रस्त हो जाते हैं, कई डिप्रेशन के शिकार हो जाते हैं और उनमें तमाम तरह की स्वास्थ्य संबंधी समस्याएँ उत्पन्न हो जाती हैं। और एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन के बंद हो जाने पर, स्पेशली प्राइवेट एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन के बंद हो जाने पर निजी शिक्षकों को बहुत बड़ी समस्या का सामना करना पड़ता है, आर्थिक दृष्टिकोण से भी, शैक्षणिक दृष्टिकोण से भी। आर्थिक दृष्टिकोण से इस तरह कि जब पढ़ाई नहीं हो पाती है तो उनकी कमाई का ज़रिया बंद हो जाती है। दूसरी प्रॉब्लम यह होती है कि जब पुनः क्लास स्टार्ट होता है तो बच्चे इतने डाइवर्ट हो जाते हैं, उनकी ऊर्जा अन्य कामों में इतनी लग चुकी होती है कि पुनः उसको पढ़ाई की तरफ प्रेरित करना एक बहुत बड़ी समस्या हो जाती है। तो दोनों तरह का बोझ इन शिक्षकों पर पड़ता है। मीडिया में कई बार यह सर्वेक्षण भी छपता था पहले बार जब लॉकडाउन लगा था तो, कि इतना परसेंट गार्जियन चाहते हैं स्कूल न खुले, कोचिंग न खुले, इतना परसेंट, अस्सी परसेंट चाहते हैं, सत्तर परसेंट चाहते हैं, साठ परसेंट चाहते हैं। पता नहीं ये लोग सर्वेक्षण करते कहाँ से हैं। हम लोग भी पिछले बारह वर्षों से शिक्षा के पेशे में हैं। हम लोगों से तो प्रतिदिन गार्जियन फ़ोन करके कहते थे कि सर कोचिंग खुलेगा कब, और ऐसा एक भी गार्जियन अभी नहीं मिला जो यह कहे कि सर अभी मत खोलिए। जितने भी शिक्षक, जितने जितने भी अभिभावक मिले, फ़ोन किए, सबने यही कहा कि कब खुलेगा सर, बहुत परेशानी हो रही है, बच्चे पढ़ नहीं लिख पा रहे हैं, उदंडता ज़्यादा कर रहे हैं, गलत संगति में जा रहे हैं, किसी तरह से कोचिंग को खोलिए। ऐसा फ़ोन किया। पता नहीं ये कुछ मीडिया में सर्वेक्षण कहाँ से ये लोग करते हैं। हो सकता है कि ये जो है उच्च वर्गीय परिवारों के कुछ नमूनों को एकत्र करके उसके आधार पर सर्वेक्षण कर लेते होंगे, लेकिन बिहार में मध्यम वर्गीय, निम्न मध्यम वर्गीय और निम्न वर्गीय बच्चे सबसे अधिक हैं और सरकार का कोई भी निर्णय पाँच परसेंट के लिए नहीं बल्कि पंचानवे परसेंट के लिए हो तो ज़्यादा बेहतर होगा। यह जो एसी रूम में बैठ के लोग जो केवल निर्णय बनाते हैं, उनके कितने बच्चे बिहार बोर्ड में पढ़ते होंगे और।
बिहार बोर्ड के बच्चों की मूल समस्या क्या है, कैसे वे सही होंगे, कैसे वे अपनी सफलता को प्राप्त करेंगे, इससे उनका कोई विशेष वास्ता नहीं होगा। और निश्चित रूप से हम यह भी नहीं चाहेंगे कि शिक्षण संस्थान खुले और बच्चों में कोरोना पॉजिटिविटी की दर बढ़े, हम ऐसा भी नहीं चाहेंगे। लेकिन एक बात भी निश्चित है कि सबसे अनुशासित वर्ग कोई है तो वह शिक्षक वर्ग ही है और शिक्षण पेशा ही है। तो यदि एक निश्चित गाइडलाइन के तहत कार्य किया जाए तो कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। बस में भीड़ को कंट्रोल करने में, मार्केट में भीड़ को कंट्रोल करने में समस्याएँ हो सकती है प्रशासन को, लेकिन एक क्लासरूम में बच्चों को कंट्रोल करने में एक शिक्षक को कोई परेशानी नहीं है। वो आराम से सभी गाइडलाइन को पालन करते हुए, सोशल डिस्टेंसिंग को मेंटेन करते हुए, मास्क लगाते हुए सारे चीज़ों को फॉलो कर सकते हैं। फिर क्यों इन शिक्षण संस्थानों पर ही हर बार गाज गिरती है इसकी? अंत में मैं यह कहना चाहता हूँ कि 11 अप्रैल 2021 तक बिहार सरकार ने शैक्षणिक संस्थानों को बंद रखने का आदेश जारी किया है। अगर इसका विस्तार होता है, मीन्स 11 से आगे भी इसको बढ़ाया जाता है केवल शैक्षणिक संस्थानों को, तो निश्चित रूप से हम सभी शिक्षकों, चाहे वह निजी शिक्षक हो, सरकारी शिक्षक हो, क्योंकि सरकारी शिक्षकों पर भी तो बच्चों को आगे बढ़ाने की जिम्मेवारी है। आत्मा तो उनकी भी कचोटेगी यदि वो बच्चों को न पढ़ाएंगे, अपने सामने उसके भविष्य को बर्बाद होते देखेंगे। तो कोई भी शिक्षक हो, चाहे निजी या सरकारी, वह निश्चित रूप से इस फैसले का विरोध करे यदि यह प्रतिबंध केवल एजुकेशनल संस्थानों पर ही लागू होता है। अगर यह महामारी इतनी ही बड़ी है, इतनी ही समस्या है, तो हर चीज़ बंद होनी चाहिए आपातकालीन सेवाओं को छोड़कर। केवल यह सज़ा शैक्षणिक संस्थान ही क्यों भुगते इस महामारी का? तो सीधा सीधा मेरा कहना ये है कि अगर 11 अप्रैल के बाद सरकार इसका विस्तार करती है और केवल शैक्षणिक संस्थानों के लिए, तो निश्चित रूप से हम सभी का विरोध करना चाहिए, निजी शिक्षक, सरकारी शिक्षक, साथ ही साथ सभी बच्चों और उनके अभिभावकों को भी। आप बताइए कितने बच्चे अभी इन पाँच तारीख से ग्यारह तारीख के बीच में घर में रहेंगे, होम आइसोलेशन में रहेंगे? कितने बच्चे सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करेंगे? कितने बच्चे मार्केट नहीं जाएंगे? कितने बच्चे किसी से नहीं मिलेंगे?
सब मिलेंगे, सब होगा। हो सकता है पाँच परसेंट बच्चे न हों, उनके गार्जियन बहुत उच्च हो, बहुत सारी सुविधाएं उनके पास हो, तो वो घर में रह सकते हैं, फ्लैटनुमा ज़िंदगी जी सकते हैं। लेकिन सर नाइन्टी परसेंट से अबव बच्चे ऐसा नहीं कर पाएंगे। तो पुनः मेरा आग्रह है कि अगर समस्या इतनी ही बड़ी है कोरोना की तो हर चीज़ को बंद किया जाए, केवल शैक्षणिक संस्थानों को ही नहीं। और ग्यारह के बाद अगर ऐसा होता है तो हम सभी का इसका विरोध करना चाहिए।